Hello guys welcome back on my YouTube channel I know मेरी ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेट आ रही है क्योंकि इतने टाइम से मैं अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में काफ़ी ज़्यादा बिज़ी चल रहा था तो मैं यूट्यूब के लिए नए वीडियो के लिए टाइम नहीं निकाल पा रहा था। तो तो फाइनली अब मैंने जब टाइम निकाला है तो मैं आप सबके क्वेश्चंस का आंसर करूँगा। इन बिटवीन भी जितने कमेंट्स थे मैंने उन लोगों को आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करी है। जो मैंने एक चीज़ नोटिस करी है वो ये है कि आप लोगों के पास दो तीन प्राइमरी क्वेश्चंस हैं कि लाइक कौन सी कोचिंग ज्वाइन करें, कौन से इंस्टीट्यूट में जाएँ या फिर कैसे प्रिपेयर करें और कितनी फ़ीस होती है कोचिंग्स की। तो हम एक एक करके इसके बारे में बात करेंगे। तो पहला क्वेश्चन ये है कि कोचिंग्स के रिगार्डिंग के कौन सी कोचिंग ज्वाइन करें। तो तो इसके रिगार्डिंग मैं आपको सिर्फ एक ही सलाह दूँगा कि आप चाहे कोई भी कोचिंग ज्वाइन करें, चाहे वो ऑनलाइन कोचिंग हो या फिर आप रिकॉर्डेड एप्लीकेशन से सीख रहे हो या फिर आप कहीं से भी पढ़ रहे हैं, मैटर ये करता है कि आप कौन से टीचर से अच्छे से समझ पा रहे हैं, ठीक है। ये मैटर नहीं करता है कि आप कौन सी कोचिंग ज्वाइन कर रहे हैं या फिर आप कितने में सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं या फिर क्या एक्स वाई जेड, ये मैटर नहीं करता है। सिर्फ ये मैटर करता है कि आप कौन से सब्जेक्ट को कितने अच्छे से पढ़ पा रहे हैं और आपको उस सब्जेक्ट की कितने अच्छे से ग्रास्प हो रही है, नॉलेज कितनी अच्छे से हो रही है। और दूसरी चीज़ ये है कि आप काफ़ी लोग क्वेश्चन भी पूछ रहे थे कि छः महीने का सब्सक्रिप्शन का पैकेज कितना होता है, एक साल का या फिर एक्स वाई जेड। बट जो आप सब्सक्रिप्शन का पूछ रहे हैं वो तो कोचिंग टू कोचिंग डिपेंड करता है कि आप कौन सी कोचिंग ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल आप अगर मिस्ट ज्वाइन करते हैं तो जिस टाइम पे मैंने मिस्ट ज्वाइन करा था it was around seventy four thousand, okay. अब मेरे को पता नहीं है कि अभी कितना प्राइस चल रहा है, बट उस टाइम पर इतना था। एंड साइमल्टेनियसली ये जो कोचिंग्स होते हैं इनके रेट जो फ्लक्चुएट करते रहते हैं। जितना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आता है किसी कोचिंग का उसका उतना अच्छा प्राइस हो जाता है, किसी का अगर ख़राब आता है उसका प्राइस नीचे गिर जाता है, तो ऐसा चलता है। तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी कोचिंग अगर आप ज्वाइन करेंगे उन सब में सामान तो वो एक ही पढ़ाते हैं, ठीक है। हाँ, तो ऐसा कोई अनोखा या फिर कोई एक्सक्लूसिव कंटेंट नहीं ला के दे रहे हैं वो कि आप कोई अच्छी और महंगी कोचिंग ज्वाइन करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा या फिर आप बहुत अच्छे से कुछ अलग सीख जाएंगे। <coughs> ऐसा नहीं है। सारी कोचिंग्स के अंदर सब्जेक्ट सेम है, टीचर्स जो हैं वो शफल होते रहते हैं, इधर के उधर चले जाते हैं, उधर के इधर आ जाते हैं, तो हर चीज़ सेम ही है। जस्ट मैटर ये करता है कि आपको सब्जेक्ट जो है वो कितने अच्छे से समझ आ रहा है और आप कितना अच्छे से उसे पकड़ पा रहे हैं, ठीक है। अगर आप जैसे कोई भी सब्जेक्ट लगा लो, आप जैसे फॉर एग्जांपल आप एनाटमी उठा लो, जैसे सब लोग बोलते हैं कि भाई आजम सर की एनाटमी बहुत अच्छी है, नो डाउट अच्छी है, बट ये भी तो पॉसिबिलिटी है कि कोई और टीचर जो है वो भी अच्छा पढ़ा रहा होगा राइट तो आप अपने आप को ये लेके डिमोटिवेट मत करो कि भाई मेरे अगर कोचिंग के अंदर आज़म सर नहीं है या फिर कोई भी दूसरे सर नहीं है या मैम नहीं है तो मैं अच्छा कर ही नहीं सकता या फिर मैं उसे पढ़ ही नहीं सकता सब्जेक्ट को। तो आप ये चीज़ तो सबसे पहले अपने दिमाग से निकाल दो, क्योंकि देखो जो भी फैकल्टी होती है वो तो अपना बेस्ट करते हैं ट्राई बाकी वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम उस सब्जेक्ट को कितने ईमानदारी से कर पाते हैं, ठीक है? हाँ ये हो सकता है कि किसी किसी फैकल्टी का पढ़ाने का तरीका जो होता है वो हमारे अकॉर्डिंग जो है वो सूटेबल नहीं रहता है, ठीक है? तो इस केस के अंदर हम सोच सकते हैं कि भाई हम आउटसोर्सिंग कर लें। अगर आपको आउटसोर्सिंग करना है तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है कि इंस्टेड आप कोई एक पर्टिकुलर कोचिंग ज्वाइन करें, आप इंडिविजुअल जो टीचर्स हैं उनके पैकेजेस ले लीजिए। फॉर एग्जांपल जैसे अगर आप कोई फार्मा में ले लो आप, जैसे गोविंद राय गर्ग सर हैं, उनका आप स्पेसिफिक पैकेज ले लो, ठीक है? उनका एक सेपरेट एप्लीकेशन है, आप वो बाय कर लो। तो ऐसे हर एक टीचर जो हैं उनका एक सेपरेट एप्लीकेशन या फिर कोई ना कोई लिंक ज़रूर होगा, आप वहाँ से आप उनको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है? तो ये दो क्वेश्चन तो कंप्लीट हो गए। अब तीसरा क्वेश्चन ये है कि भाई आप कैसे करें। सबसे पहले कोई भी सब्जेक्ट करने के बाद में आप जो कोई भी एक क्वेश्चन बैंक होता है, या तो आप मैरो का ले लो क्वेश्चन बैंक, या प्री प्लेटर का ले लो, या फिर कोई भी एक्स वाई जेड जितने भी प्लेटफॉर्म अवेलेबल हैं उनका आप पी वाई क्यू सॉल्व करो, उस क्वेश्चन के सब्जेक्ट्स जो हैं सॉल्व करो। अगर वो भी नहीं हो, हो पा रहा है, टेलीग्राम पे इतने सारे चैनल्स हैं, आप उन चैनल्स पे फ्री के क्वेश्चंस जो होते हैं आप वो ट्राई करो सॉल्व करने की, जितने हो सके मॉक टेस्ट देने का ट्राई करो। आप ये सब करेंगे तो मुझे लगता है कि आपका जो ओवरऑल स्कोर होगा वो ज़रूर इम्प्रूव होगा। तो जो भी लोग अभी 30 जुलाई के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, मेरी तरफ से उन सबको all the best and keep it up and don't give up.